दोस्तों अगर आप नॉन्विस खाना फ़सन करते हैं तो आपने खरी तरह की नॉन्विस खाये होंगे जैसे कि मचली चिकन मटन इत्यादे लेकिन आपने कभी बटीर कमेट सायद ही खाया हुगा दोस्तों बटीर को इंगलिश में कोई खहा जाता है लोग इसके अंडे को भी बड़े शौक से खाते हैं और इसके मास को भी खाना पसंद करते हैं अगर आप एक बार बटीर का मास खाएंगे तो आपको काफे ज़्यादा फायदे देखने को मिल सकते हैं आजकर बटीर पालन का बिजनस भी बहुत ज़्यादा फलफूर रहा है क्योंकि लोग बटीर का मास खाना बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं बटीर के मास में मुर्गे से ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है और इसके अंडे भी ज़्यादा प्रोटीन पॉस्टिक माने जाते हैं बटीर भारत का पक्षी नहीं है यह सत्तर के दशक में अमेरिका से भारत में लाया गया था उसके बाद से हमें बटेर दिखने को मिल रहे हैं नई तो हमें शायद ही पता होता कि बटेर क्या होता है दोस्तों बटेर का मास खाना हमारे लिए काफी ज़्यादा फायदे मन्द होता है जिससे हमारे कई यंगों को फायदा होता है जैसे की आखों के लिए फायदे मंद बटेर के मास में भर्पूर मात्रा में विटामिन A पाए जाता है जो की हमारी आखों के लिए बहुत ज़्यदे फायदे मंद माना जाता है विटामिन A एक तरह से अंटि आक्सिडेंट विटामिन है जो कि आखों के रोश्णी बढ़ाने में काफी फायदा देता है दूसरा ब्लड शुगर को मेंटीन रखता है जिन लोगों की ब्लड शुगर लेवल सही नहीं रहती तो बड़ी हुई ब्लड शुगर को कम करने में काफी फायदा देता है अगर आप डाइबिटीस की मरीज है तो आपको बटेर का मास खाना चाहिए तीसरा दिमाग के दिये फायदे मंद बटेर का मास आपके दिमाग के लिए भी फायदे मंद रहता है बच्चे और बुज़ुर्गों का दिमाग कमजोर हो जाता है बटेर के मास में फ्रीतवर के विटामिन और एंटियाक्सिडेंट पाये जाते है जो के नियरो सिस्ट्रम के लिए अच्छा माना जाता है चौथा प्रोटेन की कमी को पूरा करता है माना शरीन के लिए प्रोटेन बहुत अवर्शक पोशक तत्व है और बटेर के मास में प्रोटेन फरपूर मात्रा में पाये जाते हैं प्रोटेन की कमी पूरी करने के लिए आप इसमें डाइट में बटेर का मास जोड़ सकते हैं पांचवा कैलिस्टोल को नियंतृत करता है बट्यर की मास में फरपूर मात्रा में फैटी एसित पाय जाते हैं जो कि आपकी कैलिस्टोल को नियंतृत करते हैं और फिर्दर के लिए भी फायदयमंद रहता है छटा लीवर के लिए भी फायदेमन्द बटिय गमांड लीवर के लिए काफी फायदेमन्द माना जाता है दोस्तों बुर्गे कमांड तो 160 से 200 रुप़े तक असाने से मिल जाता है लेकिन बटिय गमांड इतना सश्ता नहीं है यह आपको बजार में आट सो से 12 रुपे किलो के बीच में मिल सकता है वैसे ही इसके अंदों का भी दाम जादा होता है तो दोंस्तों आपको यह वीडियो कैसे लगी आप मारे कमेंट फोक्स में जरूर बताएं मिलते एंगली वीडियो में तब तक लिए नमस्कार कर दो दो